आज की सभामे उपसित मेरी बाताओं, वहनों और धम अन्दूओं आज का दिन बहुत ही इत्हासिक दिन है हमारे लिए जब तीन जन्वरी 1831 को सावित्री बाई का जन्व हुआ था और दस मार्च 1897 में उनका महापर्ण निर्वान हुआ था इत्तिन साल हो गया है थारज सो एकतिस और दस मार्च अहां इत्ति वर्सों में उन्हें जो कुछ किया हमारे समाज के लिए वो एक्षवरी ऐसा योगदान है जिसकी कोई तुलना नहीं है आप सब लोग जानते हो कि एक तो नौ साल की उमर में उसकी साधी हुई थी और तेरा साल के थे जो तेरा खुले इत्ती कम उमर में साधी हुई थी उस समय का चलन था ऐसा लेकिन उन चीजों पर ना जा करके हम देखेंगे कि उन्होंने कब से कब 25 साल तक का उनका लगातार योगदान रहा है शिक्षा के शित्र में और उन्होंने उसको महादमा जोतिरा फुले ने टेंड किया खेत में लिजा करके जमीन को प्लेट बनाया और आम की टेहनी को तोड़कर की कलम बना करके उनको पढ़ना लिखाना सिखाया और इस तरह से उनको सिक्षक तयार किया टेंड दी और जो इसकोल उन्होंने 1848 के लगबक खोले थे उसमें उन्होंने सरपथम लट्कियों के उसके लिए शिक्षर तयार किया और जैसा कि आप सब लोग जाते हो और प्रफिसर रतनलाल जीने पर पताया कि किस तरह से वो जाती थी और उस पर कीचड़ खड़े रहते थे और एक साड़ी पहन करके जाते थी उसमें कीचड़ और सब ठेकते थे उस साड़ी को बदल करक और दूसरे साड़ डाल करके लड़्तियों को बढ़ाती लिखाती थी तो उनका योगदान जो है शिक्षा के छेत्र में इतना महान है जिसकी कोई तुलना नहीं हो सकती उनका जो त्याग है बलगान है और इस तरह से नोने लड़्तियों के लिए जो शिक्षा के दरवाज खोले नहीं तो आज शिक्षा के छेत्र में हमारी बहन बेटी तो क्या सवानों की बहन बेटी भी पढ़िक नहीं सकती थी इतना योगदान जो का शिक्षा के छेत्र में रहा है इसलिए हमें जैसा कि प्रूफेसर दत Eachn если वी योगदान करके हमें अपना स्कुल जरूर महात्पा जोत्वा फुले और अन्य महापुर्सों के दर्सन कर रूप अपने बच्चों को सिक्षा हम दे सकते हैं इसलिए आज की दिन पर मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि जो गुलामी की जंजीरें हैं उसको लोग जो है तोड़ना पसद नहीं करते क्योंकि वो उसको कुछी जलतनरी ने कहा है कि जहादे जिन्दगी में जलाद के धर से गुलाम अपनी गरदन काड़ते हैं अपने खंजर से गुलाम अपनी गर्दन कारते हैं अपनी खंजर से गुलामी अपने हाथों अपनी जंजीर बनाती है और पहन कर ये जेवर नास्ती है और गाती है ये गुलामी में जीने माले लोगों की हालात होती है ऐसे हालत से निकाल करके रास्त माता सावित्री भाई फोले ने एक ऐसी मिशाल जलाई जिसकी रोश्री में से जो है हमारी माताएं बेहने आज पढ़ लिक करके बड़े बड़े आफिसर पाइलेट और सब कुछ पुर्ध करते हुए आज के इस दिन पर हम को भावने अपनी सद्धांजली अर्वित करते हैं इनहीं चन्द सब्दों के साथ मैं अपनी बात को समात करना चाहता हूँ शेविक जया भारत